हेलो बच्चों, आज हम कक्षा नौवीं से बारहवीं तक के लिए व्याकरण से संबंधित जो महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर है उससे संबंधित वीडियो बना रहे हैं। इसके पहले हमने काव्य से संबंधित सारे महत्वपूर्ण प्रश्नों का वीडियो बना दिया है, जो आपने देख ही लिया होगा या फिर आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हो, जिसमें काव्य में महाकाव्य, खंड काव्य, प्रबंध काव्य आदि से संबंधित जो महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर है वो चार प्रश्न हमने बताए थे और उन चार प्रश्नों के आधार पर आप काव्य से संबंधित सारे प्रश्नोत्तर कर सकते हो। ठीक है, तो आज जो बन रहा है वीडियो रस से संबंधित है और इस वीडियो से को देखने के बाद आप रस से संबंधित सारे क्वेश्चन आंसर कर पाओगे तथा रस से संबंधित यदि कोई सा भी क्वेश्चन आता है तो आपको पूरे में से पूरे नंबर प्राप्त होंगे। ये नौवीं से बारहवीं सभी कक्षाओं के लिए, क्योंकि सभी कक्षाओं में रस जो है व्याकरण में है। तो चलो बच्चों शुरू करते हैं और इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए कक्षा नौवीं से बारहवीं के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इनमें जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो भी हम आपको बताएंगे बच्चों। तो इसमें जो पहला क्वेश्चन जो हमें पता होना चाहिए वह है रस किसे कहते हैं या फिर रस की परिभाषा। ठीक है, यदि रस की परिभाषा आती है या रस किसे कहते हैं, दोनों ही प्रश्नों के उत्तर यही होगा। काव्य को पढ़ते, सुनते या देखते समय जिस आनंद की अनुभूति होती है उसे रस कहते हैं। इसके बाद जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वह है रस के कितने अंग होते हैं। तो रस के चार अंग, अंग होते हैं, स्थायी भाव, विभाव, अनुभाव और संचारी भाव। ठीक है, अगला जो प्रश्न है रस के कितने प्रकार होते हैं, रस और उनके स्थायी भाव लिखिए। तो बच्चों ये वेरी इंपॉर्टेंट है क्योंकि कक्षा नौवीं से बारहवीं तक में ऑब्जेक्टिव में यह क्वेश्चन आता है। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में एक या दो नंबर में क्वेश्चन जरूर आता है। ठीक है, रस और उनके स्थायी भाव से संबंधित, तो यह आपको याद होना ही चाहिए। ठीक है, ये आपको याद करना ही है, ये आप याद कर लोगे तो आप रस की परिभाषा भी आसानी से लिख सकते हो। ठीक है, तो रस है, दस रस है, दस रस माने गए हैं। वैसे तो नौ ही रस माने जाते हैं, किंतु दसवां वात्सल्य रस के रूप में स्वीकृत किया गया है, तो हम दसों ही रस याद करेंगे यहाँ पर। तो श्रृंगार, श्रृंगार रस का स्थायी भाव है रति, हास्य, हास का है हास, करुण का शोक, वीर रस का है उत्साह, रौद्र रस का स्थायी भाव है क्रोध, भयानक रस का है भय, विभत्स रस का है जुगुप्सा या घृणा, अद्भुत रस का है विस्मय, शांत रस का है निर्वेद और वात्सल्य रस का है वत्सल। जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनता है बच्चों नौवीं से बारहवीं सभी कक्षाओं के लिए और मुख्य रूप से कक्षा दसवीं और बारहवीं के लिए क्वेश्चन एग्जाम में जरूर आता है कि किसी भी रस की परिभाषा पूछी जाती है। जैसे हमने यहाँ पर प्रश्न लिखा वीर रस की परिभाषा उदाहरण दीजिए। यहाँ पर यह भी आ सकता है कि शांत रस की परिभाषा उदाहरण दीजिए। ठीक है, श्रृंगार रस की परिभाषा व उदाहरण दीजिए। तो किसी भी रस की यदि परिभाषा आती है तो आप ये आंसर में लिख सकते हो और यह सभी रसों के लिए परिभाषा और यह बिल्कुल राइट है। यदि आप लिखोगे तो पूरे नंबर प्राप्त होंगे।
तो इसकी परिभाषा हमने यहाँ वीर रस की लिखी है और उसको श्रृंगार रस की या किसी और रस की कैसे बना सकते हैं वो मैं अभी बताती हूँ। ठीक है, सहृदय के हृदय में स्थित उत्साह, क्योंकि वीर रस का स्थायी भाव क्या है? उत्साह। तो सहृदय के हृदय में स्थित उत्साह नामक स्थायी भाव का जब विभाव, अनुभाव व संचारी भाव से संयोग होता है तब वीर रस होता है। ठीक है, तो यह वीर रस की परिभाषा हो गई। हमने यहाँ पे उसका स्थायी भाव लिखा और वीर रस लिखा है। यदि हम श्रृंगार रस का श्रृंगार रस की परिभाषा लिखेंगे तो यहाँ हमें श्रृंगार रस का स्थायी भाव जो कि होता है श्रृंगार रस का होता है रति, यहाँ रति लिखना पड़ेगा और यहाँ श्रृंगार रस लिख देंगे। उसी प्रकार जिस भी रस की परिभाषा लिख रहे हैं उस रस का नाम यहाँ आएगा और उसका स्थायी भाव हम यहाँ लिखेंगे। इसलिए हमें रस और उनके स्थायी भाव याद करना बहुत जरूरी है। तो यहाँ पे वीर रस की परिभाषा लिखी थी। जिस भी रस की आप परिभाषा लिखोगे उस रस का स्थायी भाव आपको यहाँ लिखना है, उस रस का नाम यहाँ लिखना है। ठीक है, उदाहरण सबके अलग अलग आएंगे, उदाहरण हमें याद करने पड़ेंगे। ठीक है, तो और कौन कौन से मुख्य रस है जो एग्जाम में आते हैं वो हम आपको बताएंगे। तो उदाहरण है यहाँ पर वीर रस का उदाहरण है, बुंदेले हर बोलो के मुख हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। तो यह बहुत आसान उदाहरण है, आप आसानी से याद कर सकते हैं। प्रकार का एक और प्रश्न है, रस निष्पत्ति कैसे होती है। आप यदि किसी भी रस की जो परिभाषा हमने वहां लिखी थी सहृदय वाली, ठीक है, वह परिभाषा आप याद कर लोगे तो रस निष्पत्ति कैसे होती है वह भी लिख सकते हो, या वैसी ही परिभाषा होगी, वैसे ही होता है यहाँ पे भी। सहृदय के हृदय में स्थित स्थायी भाव का विभाव, अनुभाव और संचारी भाव से संयोग होने पर रस निष्पत्ति होती है। तो यहाँ पे स्थायी भाव की जगह हमने रस की परिभाषा में उस रस का स्थायी भाव लिखा था और यहाँ रस का नाम लिखा था। यह परिभाषा वैसी की वैसी ही है, कोई अंतर इसमें नहीं है, आपको बस ये ध्यान रखना है, स्थायी भाव आएगा या रस निष्पत्ति होगा। अब यहाँ पर एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो दे रखा है, स्थायी भाव और संचारी भाव में अंतर बताइए। ठीक है, तो स्थायी भाव और संचारी भाव में अंतर हम यहाँ पर लिख रहे हैं, ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, आपको याद कर लेना चाहिए। तो स्थायी भाव है सहृदय के हृदय में स्थायी रूप से रहने वाले भाव को स्थायी भाव कहते हैं, जबकि संचारी भाव में आएगा सहृदय के हृदय में पानी के बुलबुले की तरह बनने व बिगड़ने वाले भाव को संचारी भाव कहते हैं। इसका दूसरा अंतर है प्रत्येक रस का एक स्थायी भाव होता है और इसमें है प्रत्येक रस के साथ कई संचारी भाव हो सकते हैं। ठीक है, तीसरा अंतर है स्थायी भाव की संख्या दस है ठीक है, और संचारी भाव की संख्या तैतीस मानी जाती है। ठीक प्रकार का एक और क्वेश्चन है बच्चों, आप केवल एक बार पढ़ लोगे तो आपको समझ में आ जाएगा, इतना इंपॉर्टेंट भी नहीं है जितना स्थायी भाव और संचारी भाव भाव जो है वेरी इंपॉर्टेंट है। तो विभाव और अनुभाव में अंतर स्पष्ट कीजिए, ठीक है। तो इसमें अंतर है, रस के स्थायी भाव को जागृत करने वाले कारण को विभाव कहते हैं और अनुभाव में आएगा स्थायी भाव के जागृत होने पर आश्रय की चेष्टाएं अनुभाव कहलाती है। विभाव दो प्रकार के होते हैं, आलंबन व उद्दीपन। अनुभाव पांच प्रकार के होते हैं, कायिक, वाचिक, मानसिक, सात्विक एवं आहार्य। बच्चों एग्जाम में रस की परिभाषा और उनके उदाहरण आते हैं। रस की परिभाषा कैसे लिखनी है अभी हमने आपको बता दी है यहाँ पर, ठीक है। ये आप किसी भी रस की परिभाषा में लिख सकते हो या परिभाषा, यहाँ पर केवल उस रस का स्थायी भाव आएगा और यहाँ उस रस का नाम आएगा। उदाहरण सबके अलग अलग याद करने हैं। इसके लिए हमें रस और उनके स्थायी भाव याद करना बहुत जरूरी है बच्चों, और ऑब्जेक्टिव में भी आते हैं स्थायी भाव, ठीक है। अब यहाँ पर हम देख लेते हैं श्रृंगार रस की श्रृंगार रस का उदाहरण है, तो पर वारो उर्वशी सुनी राधिके सुजान, तू मोहन के उर्वशी हे उर्वशी समान। तो ये श्रृंगार रस का उदाहरण है, बहुत आसान है। सबकी प्रकार रौद्र रस का उदाहरण है, श्री कृष्ण के सुन वचन अर्जुन क्रोध से जलने लगे, सब शोक अपना भूल कर करतल युगल मलने लगे। इसी प्रकार शांत रस का उदाहरण है, साई इतना दीजिए जामे कुटुम समाए, मैं भी भूखा न रहूं साधु न भूखा जाए। तो इसमें जो है शांत रस जो है इसका वेरी इंपॉर्टेंट है, शांत रस वाला, और श्रृंगार रस का इम्पोर्टेंट है। इसके साथ आपको ये पता होना चाहिए श्रृंगार रस के दो प्रकार होते हैं, ठीक है। इसके भी दो प्रकार है श्रृंगार रस के। श्रृंगार रस के दो प्रकार है, संयोग और वियोग, संयोग श्रृंगार और वियोग श्रृंगार। ये हमें पता होना चाहिए श्रृंगार रस के दो प्रकार होते हैं, संयोग श्रृंगार और वियोग श्रृंगार। इसी प्रकार करुण रस का उदाहरण है, प्रिय वह मेरा प्राण प्यारा कहाँ है, दुख जलनिधि डूबी का सहारा कहाँ है। तो ये करुण रस का उदाहरण है। और हास्य रस का उदाहरण भी हम देख सकते हैं, ठीक है। हास्य रस भी इम्पोर्टेंट है। इस दौड़ धूप में क्या रखा, आराम करो आराम करो, आराम जिंदगी की कुंजी, इससे न तपेदिक होती। तो इस प्रकार हमने इम्पोर्टेंट जो है रस के उदाहरण दे दिए हैं। यदि आपको और भी देखने हो तो आप यहाँ से नोट कर सकते हो। भयानक रस का, वात्सल्य रस का उदाहरण, वात्सल्य रस का उदाहरण है, जसोदा हरि पालने झुलावे, हलरावे दुलरावे मल्हावे, जोई सोई कछु गावे। विभत्स रस का उदाहरण और अद्भुत रस के उदाहरण भी आप देख सकते हो यदि आपको आवश्यकता हो तो। बाकी हमने इम्पोर्टेंट आपको बता दिए हैं कि कौन कौन से इम्पोर्टेंट है। और रस में स्थायी भाव और संचारी भाव का जो क्वेश्चन है वह इम्पोर्टेंट है। और रस की परिभाषा और उदाहरण और रस के प्रकार और उनके स्थायी भाव आपको आना चाहिए, ठीक है। और इसी प्रकार के और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।